Hello guys, welcome to पूरी पड़ाई, तो हम स्टार्ट करने वाले हैं जावा स्क्रिप्ट टाइप ऑफ ऑपरेटर, तो इस वीडियो में हम देखेंगे टाइप ऑफ ऑपरेटर होता क्या है और प्रैक्टिकली इसे किस तरह से इंप्लिमेंट कर सकते हैं और कैसे रन कराएंगे अपने हैं तो स्टार्ट करते हैं, तो तो इसे सामने आपके एक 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 एग्ज्सांपल है तो यह स्टिंग है, ओर नीचे आप देखेंगे एक function लिखा होया तो आपका एक object है तो आपको किसी भी variable का type जानना है तो आप type of operator से जान सकते हैं चलिए हम देखते हैं कि इससे practically कैसे run कराएंगे इसके लिए अपने notepad में जाएंगे notepad पे यहाँ पर आपका लिखा हुआ है script और ending script इसके अंदर आप javascript यूज करना start करेंगे यह मैं already पता है कि opening को closing tag लगाता है जिसके अंदर हम script लिखते हैं एक variable ले लेंगे a equal to 0 या फिर कुछ भी ले सकते हैं 5 ले सकते हैं इसके बाद हमें print कराना है document.write लगा कि आप print करा देंगे इसके अंदर आपको a को print कराना है बट उसका type क्या है type of operator से लगाएंगे हम a ठीक है अभी इसका type आ जाएगा a का और इसे हम करेंगे save just type of.html से हम save करा देंगे तो इसे हम run कराएंगे तो आप देख सकते हैं कि आप लिखा हुआ है number तो अगर यह number की जगह मैं कोई string कर देता हूँ तो अभी क्या आने वाला है यह आ गया आपका एक string ठीक है अभी इसकी जगह हम बनाते हैं एक object बना लेते हैं एक object जिसमें कि हम name डाल देंगे और एक और element ले लेते हैं अभी इसका देखते हैं कि यह क्या आ रहा है यह object होना चाहिए बढ़ हमें कैसे पता जालेगा ऐसे पता जालेगा तो आप अपने variables का कोई भी आपके पास variables है उसका आपको data type जानना है कि यह actually मैं है क्या एक object है string है तो इस तरह से आप type of operator का यूज करके जान सकते हैं सो आप आपको type of operator सुन में आया होगा सो थैंक्यू गाइस meet me on the next video तब तक के लिए गुट बाई यह feedback is valuable for all सो प्लीज कमेंड like and share with your friends. Thank you